अब हम देखते हैं नॉर गेट से नॉट गेट बनाना। जब नॉर से नॉट को बनाया जाता है तो ये नॉर का सर्किट सिंबल है। अब हमको नॉट बनाना है। नॉर में कई इनपुट हैं जिसका निगेशन होकर मिल रहा है। अब नॉट बनाने के लिए सारे इनपुट को एक कर देंगे तभी तो वो नॉट गेट बनेगा। तो इसके दोनों इनपुट को हम जोड़ देंगे। जब दोनों इनपुट को जोड़ देते हैं तो ये दोनों इनपुट में सेम सिग्नल जा रहा है, चाहे ए लिखो चाहे बी लिखो, दोनों का एक ही मतलब है। सत्यता सारणी में हम देखें ए और बी लिखे, दोनों को ज़ीरो लिखा है या दोनों को वन लिखा है, और दोनों का एक ही मतलब है, दोनों सिग्नल एक ही बन चुके हैं। तो आउटपुट में चाहे आप ए बार लिखो चाहे बी बार लिखो, वो निगेशन होके मिल रहा है। तो ज़ीरो का उल्टा वन और वन का उल्टा ज़ीरो। तो नॉर गेट किस में कन्वर्ट हो गया? नॉट गेट में। अब हम नॉर से और गेट बनाएंगे। नॉर गेट कैसे बना? जब और में नॉट को जोड़ा गया। अब नॉट को तो हटाना नहीं है, तो नौ इस नॉर गेट के सामने एक और नॉट गेट लगा देंगे, तो ये और गेट की तरह काम करेगा। अगर सर्किट में हम देखें, ये है नॉर गेट जिसका ऑपरेशन होता है वाई डैश बराबर ए प्लस बी का बार, यहाँ पे प्लस हो रहा है और यहाँ पर उसका बार मिल रहा है। अब इसके सामने एक और नॉट गेट लगाएंगे, लेकिन ये नॉट गेट कैसा होगा? ये नॉर गेट से ही बना हुआ नॉट गेट होगा। तो नॉर गेट से नॉट कैसे बनाते हैं, अभी हमने देखा, इसके दोनों टर्मिनल को हम जोड़कर एक कर देंगे तो वो किसकी तरह काम करेगा? नॉट गेट की तरह। तो यहाँ पर हमने एक नॉट गेट लगा दिया जो कि और गेट से ही बनाया गया है। अब इसका फंक्शन कैसे होगा? Y बराबर होगा a प्लस बी का बार, ये तो इनपुट जा रहा था, इसका निगेशन या कॉम्प्लीमेंट हमको मिलेगा, तो इसके ऊपर एक और बार लगा देते हैं। कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे और ये हो जाएगा y बराबर a प्लस बी। ये और गेट का तार्किक कथन है। अब इसकी सत्यता सारणी देखते हैं। A और B zero zero one zero zero one one one. अब प्लस करेंगे दोनों को तो zero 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 one zero one zero one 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 और वन वन। अब इसका निगेशन जो कि नॉर गेट का आउटपुट होता है, तो ये हो जाएगा ज़ीरो का उल्टा वन, वन का उल्टा ज़ीरो, वन का उल्टा ज़ीरो, वन का उल्टा ज़ीरो। अब इसका निगेशन, क्योंकि फाइनली तो यही आउटपुट में मिल रहा है, आउटपुट में क्या मिल रहा है हमको? Y बराबर a प्लस बी बार का बार। तो ये वाला जो पोर्शन है जो आउटपुट में हमको यहाँ पर प्राप्त हुआ है, इन दोनों गेट के बीच में इसका उल्टा करेंगे क्योंकि यही इनपुट होकर जा रहा है। तो वन का उल्टा ज़ीरो, ज़ीरो का उल्टा वन, ज़ीरो का उल्टा वन और ज़ीरो का उल्टा वन प्राप्त होगा। और ये किसका ट्रूथ टेबल है? ये और गेट का है।
अब हम नॉर गेट से एंड गेट बनाएँगे। ये दोनों के ऑपरेशन अलग अलग है। और गेट में प्लस होता है, एंड में डॉट, मतलब प्लस को डॉट में कन्वर्ट करना है। तो फिर यहाँ पर हम डी मॉर्गन प्रमेय का इस्तेमाल करेंगे और इसको कैसे बनाते हैं ये देखते हैं। ये है नॉर गेट और इस नॉर गेट के दोनों इनपुट में हमने दो और नॉर गेट जोड़ दिया और इस नॉर गेट के दोनों इनपुट्स को जोड़कर हमने इसको नॉट गेट में कन्वर्ट कर लिया। माने कि यहाँ पर ए सिग्नल ए सिग्नल देंगे निवेशी तो उसका हमको आउटपुट मिलेगा ए बार और यहाँ पे बी देंगे तो उसका आउटपुट मिलेगा बी बार। यानी कि अब ए बार और बी बार इनपुट बन के उस नॉर गेट में एंटर कर रहे हैं, तो उसका आउटपुट क्या होगा? यहाँ पर होना है प्लस ऑपरेशन, तो y बराबर इन दोनों सिग्नल का प्लस होके मिलेगा पहले तो, तो y बराबर a bar plus b bar लिखेंगे। उसके बाद इसका निगेशन होके मिलेगा क्योंकि ये नॉर गेट है, तो y बराबर a bar plus b bar का बार। अब ये होल बार को इन दोनों चरों में यदि मैं डिस्ट्रीब्यूट करूं तो प्लस का प्लस किस में कन्वर्ट हो जाएगा? डॉट में। तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग y बराबर a बार का बार, क्योंकि ये बार को डिस्ट्रीब्यूट किया, ये प्लस की जगह हो जाएगा डॉट बी बार का बार। अब ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट ए मिलेगा और बी कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट वो बी मिलेगा। तो फाइनली आउटपुट में क्या मिलता है? y बराबर ए डॉट बी। अब इसकी सत्यता सारणी बना के चेक करते हैं हम। यहाँ पर हम ए और बी पॉसिबल कॉम्बिनेशन लेंगे zero zero one zero zero one one one. अब ए बार, ए का निगेशन, जीरो का वन, वन का ज़ीरो, ज़ीरो का वन, वन का ज़ीरो। बी बार, बी का उल्टा, ज़ीरो का वन, ज़ीरो का वन, वन का ज़ीरो, वन का ज़ीरो। अब दोनों को पहले ऐड कर देते हैं क्योंकि यहाँ पर और गेट था, दोनों को ऐड करने से one plus one one, zero plus one one, one plus zero one और ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो। अब उसका कॉम्प्लीमेंट लेंगे हम, मतलब जो ये मिला हुआ है A bar plus B bar, इसका कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो वन का ज़ीरो, वन का ज़ीरो, वन का ज़ीरो और ज़ीरो का वन। तो इस प्रकार हम ए और बी के पॉसिबल कॉम्बिनेशन को फाइनली आउटपुट के साथ मिलाएं तो ये किसकी सत्यता सारणी बनती है? ये बन जाती है एंड गेट की सारणी। तो इस प्रकार हमने नॉर गेट को कन्वर्ट कर दिया है एंड गेट में। और हमने छह प्रकार के कन्वर्शन देखे जिसमें जिसमें हम नैंड गेट और नॉर गेट को अन्य किसी भी मूलभूत गेट की और, एंड और नॉट में कन्वर्ट कर सकते हैं। ऐसे ही यहाँ पर गेट से जुड़े छोटे-छोटे परिपथ दिए जाते हैं और उन गेट्स को हमको पहचानना रहता है या फिर उनका तार्किक कथन लिखना पड़ता है और सत्यता सारणी बनाई बनाना पड़ता है। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो इस प्रकार के गेट के से जुड़े हम छोटे-छोटे क्वेश्चंस को हल करने की कोशिश करते हैं।
बोर्ड एग्जाम में और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चंस हमको एग्जाम में देखने को मिलते हैं, जिसमें कई गेट्स के कॉम्बिनेशन दे दिए जाते हैं और उसका तार्किक समीकरण हमको लिखना पड़ता है और उसके सापेक्ष हमको सत्यता सारणी बनानी होती है। तो हम कुछ क्वेश्चंस को हल करने की कोशिश करते हैं। यह है पहला सर्किट, जिसमें कि देख सकते हैं आप यहाँ पे दो नॉट गेट हैं, जिसको ए और बी से रिप्रेजेंट किया है। ये दोनों नॉट गेट के आउटपुट जा रहे हैं एक नॉर गेट में। अब इसका तार्किक समीकरण क्या होगा, इसकी सत्यता सारणी क्या होगी, तो हम लोग एक एक स्टेप करके आगे बढ़ेंगे। तीनों बेसिक गेट्स के हम ऑपरेशंस तो पढ़ चुके हैं, तो हर एक एक आउटपुट में हम इन बेसिक ऑपरेशंस को लिखते जाएंगे और लास्ट में हम देखेंगे आउटपुट क्या मिलता है। जैसे कि पहला गेट ये नॉट गेट है। नॉट गेट में कौन सी क्रिया होती है? निगेशन, यानी कि उल्टा। तो यहाँ पे हम ए का उल्टा यानी कि ए बार लिखेंगे। वैसे ही बी वाले नीचे वाले गेट में यहाँ पे भी बी का निगेशन होगा, तो यहाँ पर भी आ जाएगा बी बार। अब ये ए बार और बी बार इस आगे वाले गेट में घुस रहे हैं। इस आगे वाले गेट यानी कि नॉर गेट में हम देखें सब कौन सी ऑपरेशन होती है। सबसे पहले तो यहाँ प्लस होगा, मतलब ए बार प्लस बी बार होगा, और यह गोला लगा है मतलब इसका भी निगेशन होगा। तो A bar plus B bar का निगेशन हमको आउटपुट में प्राप्त होगा। आप यहाँ तक भी लिख सकते हैं समीकरण और इसके आधार पर भी सत्यता सारणी बना सकते हैं, वो भी आंसर करेक्ट होगा। या फिर इसको और हल कर सकते हैं, हल कर लेंगे डी मॉर्गन प्रमेय का इस्तेमाल करके और उसके बाद सत्यता सारणी भी बना सकते हैं। दोनों ही तरीके करेक्ट हैं, दोनों में आंसर एक ही आता है। जब हम डी और डी मॉर्गन प्रमेय को लगा लेते हैं तो हमारा समीकरण एकदम सरल दिखता है, तो उसके आधार पर सत्यता सारणी हम आसानी से बनाते हैं। और अगर ऐसा भी नहीं है, अगर आप वापस पुराने स्टेटमेंट से भी सत्यता सारणी बनाएंगे तो ध्यान रखना पड़ेगा कब हमने ए बार लिया, बी बार लिया, कब गुणा कर रहे हैं, कब निगेशन कर रहे हैं, थोड़ी सतर्कता से हमको काम लेना पड़ेगा। तो फिलहाल यहाँ पर हम डी मॉर्गन प्रमेय का इस्तेमाल करते हैं। ये जो बड़ा वाला निगेशन है ये दोनों में बट जाएगा। जब ये दोनों में बटेगा तो ये प्लस जो है वो डॉट में कन्वर्ट होगा। डी मॉर्गन का प्रमेय यही कहता है कि अगर बार दो अलग अलग चरों में बटता है तो प्लस का डॉट हो जाता है और डॉट का प्लस हो जाता है। तो यहाँ हम लिखेंगे ए बार का बार डॉट बी बार का बार। ए बार का बार मतलब ए, बी बार का बार मतलब बी, तो ये जगह ए डॉट बी। और ये ए डॉट बी किसका ऑपरेशन है? ये है एंड गेट का।
तो फाइनली ये जो पूरा गेट हमको मिल रहा है वो कौन सा गेट है? वो एंड गेट है। अब इसकी सत्यता सारणी बना लेते हैं। सत्यता सारणी बनाएंगे तो वही पॉसिबल इनपुट के कॉम्बिनेशंस लिखेंगे हम। ए बी का zero zero one zero zero one one one. अब आउटपुट वाई बराबर हमें मिल रहा है A dot B. Zero zero को गुणा करेंगे ज़ीरो, वन ज़ीरो का ज़ीरो, ज़ीरो वन का भी ज़ीरो, वन वन का मिलेगा हमको वन। तो ये टोटल तीन नंबर का क्वेश्चन है, एक नंबर लॉजिकल स्टेटमेंट लिखने में और दो नंबर सत्यता सारणी बनाने में। अब आगे हम नेक्स्ट परिपथ देखते हैं। इस प्रकार का परिपथ है, यहाँ पे एक एंड गेट भी है, यहाँ पर एक और गेट भी है। और थोड़ा यहाँ पे सर्किट आपको देखकर लग रहा होगा ये क्या हो गया, ये यहाँ से ए ऊपर भी जा रहा है एंड गेट में, यहाँ और गेट में भी आ रहा है। तो इसमें घबराने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर हम एक एक करके स्टेप बाय स्टेप लिखेंगे। ये जो ए इनपुट है वो एंड गेट में भी जा रहा है और यही ए इनपुट और गेट में भी आ रहा है। तो और गेट का ये पहला टर्मिनल ये भी ए हो जाएगा, दूसरा इनपुट ये बी है। यह कौन सी प्रक्रिया होती है? प्लस ऑपरेशन। तो यहाँ आउटपुट में हमको मिलेगा वाई डैश बराबर ए प्लस बी। अब इस एंड गेट को हम देखें तो एक इनपुट इसका ए है और दूसरा इनपुट ए प्लस बी है। अब एंड गेट में कौन सा ऑपरेशन होता है? डॉट होता है। तो दोनों इनपुट का डॉट कर देंगे। ऊपर वाला इनपुट ए, नीचे वाला इनपुट ए प्लस बी, यहाँ पर दोनों का होगा डॉट ऑपरेशन। अब इसकी सत्यता सारणी बनाते हैं। पॉसिबल इनपुट का combination zero zero one zero zero one one one. A plus B, अब ये ए और बी को प्लस करेंगे, ज़ीरो ज़ीरो को प्लस करेंगे zero, one plus zero one, zero plus one one, one plus one one. अब ये जो ए प्लस बी मिला है इसको हमको ए से गुणा करना, बी से कोई मतलब नहीं। ये जो थर्ड कॉलम है उसको हमको गुणा करना है फर्स्ट वाले से, तो ध्यान रखते हुए करेंगे गुणा। Zero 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 one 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 zero one zero one one one. तो ये इसकी सत्यता सारणी होगी। अब इसे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन लेते हैं। यहाँ पे ये तीसरा परिपथ, यहाँ पर सब जगह निगेशन लगा हुआ है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड दिख रहा है, पर इसको सॉल्व करते हैं स्टेप बाय स्टेप। पहले वाले गेट में यहाँ फर्स्ट में आप एक सिरे में देखें तो ए इनपुट जा रहा है, दूसरे सिरे में बी। इस गेट में यानी कि एंड गेट में कौन सी क्रिया होती है? डॉट। तो यहाँ पर ए डॉट बी हो जाएगा, लेकिन यहाँ निगेशन भी है, बबल लगा, इसका मतलब इसका उल्टा भी करना है। तो यहाँ पर हो जाएगा वाई डैश बराबर ए डॉट बी का बार।
ये पहला वाला गेट हल हुआ। अब यही इनपुट ए आगे वाली गेट में भी बढ़ रहा है। और यहाँ नीचे देखें तो बी से जुड़ा हुआ है एक not gate. Not gate negation करेगा, यानी यहाँ पर बी का हो जाएगा उल्टा बी बार। अब ये दोनों इनपुट जा रहे हैं एक ऐसे गेट में जहाँ पर होना है प्लस ऑपरेशन और उसके बाद होना उसका निगेशन। तो यहाँ पर A dot B bar plus B bar दोनों को जोड़ दिए। अब ये आउटपुट में जब निकलेगा तो इसका निगेशन हो जाएगा क्योंकि सामने में एक बबल लगा है। तो यहाँ हम लिखेंगे A dot B bar plus B bar का होल बार। ये आउटपुट है और इस आउटपुट से भी आप सत्यता सारणी बनाएँगे ना तो आंसर वही आएगा जो हम सरल करने के बाद बनाएँगे। सरल करने के लिए हम क्या लगाएँगे? डी मॉर्गन का प्रमेय। तो यहाँ डी मॉर्गन का प्रमेय लगाते हैं। इसके अनुसार ये बड़ा वाला बार ये दो राशियों में बटेगा तो हम लिखेंगे y dash बराबर ए डॉट बी बार का बार प्लस ऑपरेशन अब डॉट बन जाएगा, ये जगह डॉट बी बार का बार, और हमको आउटपुट में मिलेगा y बराबर A dot B dot B. अब इसकी सत्यता सारणी बना लेते हैं, इजीली बन जाएगा। ए डॉट बी, पहले A B possible combination zero zero one zero zero one one one. अब ये A dot B dot B, तो पहले हम ए डॉट बी निकाल लेते हैं। अगर ए डॉट बी निकालें हम तो ए डॉट बी करेंगे तो होगा zero one zero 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 one zero one one one. अब इसको हम बी से गुणा करते हैं तो बी से गुणा करेंगे zero into zero zero, zero into zero zero, one into zero zero, one into one one. तो ये इसकी सत्यता सारणी होगी। कभी इस प्रकार का भी क्वेश्चन आता है जिसमें पूरी सत्यता सारणी बनाने को नहीं कही जाती, बल्कि कुछ इनपुट के मान दे दिए जाते हैं और बस उन्हीं के संगत निर्गत मान हमको लिखना पड़ता है। जैसे कि इस आ, सर्किट को हम देखें तो एक सर्किट हमको दी गई है और इसमें केवल बोला जा रहा है ए बराबर ज़ीरो और बी बराबर ज़ीरो के लिए आउटपुट निकालो, मतलब जब दोनों ही इनपुट लो हो तब आउटपुट क्या होगा, या जब दोनों ही इनपुट हाई हो, ए बराबर भी वन हो बी बराबर भी वन हो, तो आउटपुट क्या होगा। उस कंडीशन में सबसे पहले हमको लिखना पड़ेगा इसका तार्किक समीकरण, लॉजिकल स्टेटमेंट। यहाँ ए जा रहा है, यहाँ से बी जा रहा है, यहाँ पर पहले तो प्लस होगा तो होगा ए प्लस बी, यहाँ बबल लगा है तो निगेशन होगा तो ए प्लस बी का बार।
ये एक इनपुट इस वाले गेट के लिए रेडी है, ये दूसरा इनपुट भी है, यहाँ पे होना है डॉट ऑपरेशन, तो ये होगा ए प्लस बी का बार इंटू बी। अब इसी के आधार पर हम आउटपुट निकालेंगे। हमको क्या चाहिए, ए बी, तो ज़ीरो ज़ीरो चाहिए, वन वन चाहिए, बाकी इनपुट के कॉम्बिनेशन हमें नहीं चाहिए। ये ए प्लस बी निकालेंगे, zero plus zero zero, one plus one one. फिर ए प्लस बी का बार चाहिए तो बार कर देंगे, यहाँ पर ज़ीरो का उल्टा वन, वन का उल्टा ज़ीरो। अब इस ए प्लस बी के बार को जो आंसर आया इसको हमको बी से गुणा करना है, तो ये हो जाएगा zero into one equal to zero और one into zero equal to zero. तो चाहे दोनों इनपुट लो हो चाहे दोनों इनपुट हाई हो, आउटपुट में हमको ज़ीरो ही मिल रहा है, यानी कि लो वोल्टेज ही प्राप्त हो रहा है।
आप यहाँ पर इतना बड़ा सा डिवाइस देख रहे हैं जिसमें बहुत सारे इलेक्ट्रिक सर्किट नजर आ रहे हैं। कुछ तारें यहाँ से निकली है, कुछ यहाँ से निकली है। गैस करिए ये क्या हो सकता है। आपको जान के आश्चर्य होगा, ये कंप्यूटर ही है जो पहले इस तरह से दिखाई देता था। आप सोच रहे होंगे इस कंप्यूटर में काम करने से तो अच्छा अपने दिमाग में ही जोड़ घटाना कर लिया जाए। आपके ये जो कंप्यूटर आपके यहाँ पर मौजूद है ना, वो इससे ज़्यादा कॉम्पैक्ट है और ज़्यादा सुरक्षित, सेफ है। लेकिन फिर भी साइंटिस्ट लोगों ने हार नहीं मानी और इतने से बड़े कंप्यूटर को धीरे-धीरे वो डेस्क के ऊपर ले आए और अब हाथ के ऊपर ले आए। ये कैसे संभव हो पाया? क्योंकि इन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसों में लगा होता है अर्धचालक युक्तियां जैसे कि डायोड, ट्रांजिस्टर और कई रजिस्टर, ऐसे कई इसमें इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस लगे होते हैं जिनके कारण इनका स्ट्रक्चर बढ़ जाता है, हैवी हो जाता है। अब ये छोटा कैसे हो गया? जब साइंटिस्ट लोगों ने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा ही खोज करने की कोशिश की, तब उन्होंने सारे डिवाइस को एक चिप के ऊपर ले आया। अब डायोड, ट्रांजिस्टर, रजिस्टर, कैपेसिटर, ये सारी चीज़ें एक चिप के ऊपर इंटीग्रेट हो जाती हैं और ये चिप कहलाता है आईसी, यानी कि इंटीग्रेटेड सर्किट, जिसे हम हिंदी में कहते हैं एकीकृत परिपथ। और इस डिवाइस के कारण, यानी कि इस आईसीज के कारण ही संभव हो पाया है छोटे डिवाइसों की कल्पना करना। और ये इतना बड़ा कंप्यूटर अब छोटे से डेस्कटॉप और लैपटॉप में कन्वर्ट हो गया। अब इस आईसी का फायदा क्या हुआ? पहला तो ये समझ में आ गया कि इसका आकार बड़े से छोटा हो गया। दूसरा, जब इस बड़े डिवाइस को जोड़ते हैं तो सर्किट की आवश्यकता होती है। पर जब ये सारी चीजें एक छोटे से चिप में एकीकृत हो जाती है तो ये सस्ता भी हो जाता है। तो ये आकार में छोटा हो जाता है, ये सस्ता हो जाता है और बड़े-बड़े तार लटके ना होने के कारण इसमें शॉर्ट सर्किट का भी खतरा कम हो जाता है और ये आसानी से एक जगह से दूसरे जगह उठाकर ले जाए भी जा सकते हैं। छोटा है, कॉम्पैक्ट है, इसलिए हम इसको उठा के ले जाते हैं। इसका वजन भी कम हो जाता है और इसमें और ये कम शक्ति में भी काम करते हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि आईसीज के केवल फायदे ही हैं, लेकिन आईसी भी हैं, जैसे कि इसमें ट्रांसफार्मर और इंडक्टर दोनों को एक साथ हम इंटीग्रेट नहीं कर सकते। ये आईसीज हाई फ्रीक्वेंसी में भी काम नहीं करते और यदि इन आईसी से किसी एक घटक में भी यदि कुछ कमी आ जाए, त्रुटि आ जाए, तो हमको पूरा आईसी चेंज करना पड़ता है। और इन घटकों के आधार पर ही जो आईसीज होते हैं वो कैटेगराइज किए गए हैं, वर्गीकृत किए गए हैं। जैसे कि पहला है स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन, इसमें 10 या उससे कम घटक होते हैं। दूसरा है मिडिल स्केल इंटीग्रेशन, इसमें 100 या उससे कम घटक होते हैं, मतलब अधिकतम घटकों की संख्या 100 होती है। तीसरा है लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, इसमें घटकों की संख्या 1000 तक होती है। और चौथा है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, इसमें घटकों की संख्या हजार से अधिक होती है। इस प्रकार आईसीज में किए जाते हैं और इस आईसीज में जितने ज्यादा उतने ही इनमें टर्मिनल्स की संख्या बढ़ जाती है। जैसे कि देख सकते हैं छोटा सा एसी है जिसमें कम घटक होंगे और ये देखिए इतना बड़ा सा एसी है जिसमें कि कई टर्मिनल्स होंगे, इसमें कई पैर हम, तो इसमें घटकों की संख्या भी होगी।